नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण खबर बिहार सरकार से जुड़ी हुई संविदा कर्मियों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट हम लेकर आए हैं। तो सारा खबर हम आपको बताएं उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो आइए दोस्तों, बढ़ते हैं खबरों की ओर। तो दोस्तों, बिहार के नेता प्रतिपक्ष भाजपा के वरिष्ठ नेता विजय कुमार सिन्हा ने जो है कि सवाल फिर एक बार उठाया है। बिहार के संविदा कर्मियों के नियमितीकरण और सेवा अस्थायी को लेकर नीतीश से सवाल पूछा है। तो सारा जो है कि हम उनका जो है कि स्क्रीनशॉट स्क्रीन पर डालेंगे, अखबार का जो है कि स्क्रीनशॉट हम डालेंगे और आप स्वयं जो है कि उसको देख लीजिएगा। बहरहाल जो है कि नेता प्रतिपक्ष और भारतीय जनता पार्टी के द्वारा संविदा कर्मियों के पक्ष में सरकार से सवाल पूछा जाना और यह घोषणा किया जाना कि यदि महागठबंधन की सरकार संविदा कर्मियों को नियमित नहीं करती है तो आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी संविदा कर्मियों को जो है कि परमानेंट नौकरी देगी। यह जो है कि अच्छी पहल है। इससे जो है कि सरकार दबाव में आएगी और हो सकता है कि समय से ही संविदा कर्मियों को नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की महागठबंधन नेतृत्व वाली सरकार मजबूर होकर जल्द से जल्द अपना जो है कि सेवा नियमितीकरण, ग्रेड पे पे स्केल का लाभ देने में जो विलंब कर रही है उसमें जो है कि कमी आएगी। समय से जो है कि संविदा कर्मियों का काम हो सकेगा। तो हम जो है कि अखबार का यह जो है कि स्क्रीनशॉट डाल रहे हैं, आप स्वयं पढ़िए और समझिए कि नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने जो है कि संविदा कर्मियों के लिए क्या बातें कही है। तो पत जो है कि स्क्रीनशॉट हम स्क्रीन पर डाल रहे हैं। तो दोस्तों, संविदा कर्मियों का शोषण कर पीएम बनेंगे नीतीश, इसका शीर्षक है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि संविदा कर्मियों का शोषण कर पीएम बनेंगे नीतीश कुमार। पटना, नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने कहा है कि इस देश में सबसे ज़्यादा किसी ने संविदा कर्मी को ठगा है तो वह नीतीश कुमार हैं। बिहार की एक पूरी पीढ़ी का भविष्य खराब करने वाले नीतीश 10 लाख नौकरी का लालच दिखा रहे हैं, लेकिन पहले से 10 लाख लोग अल्प वेतन पर फटेहाल जीवन जी रहे हैं। उनके जीवन में सुधार के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। नीतीश पीएम का सपना देखते हैं। उनसे पूछता हूं कि संविदा कर्मी का शोषण कर कर पीएम बनेंगे? उन्हें सबसे पहले संविदा कर्मी को न्याय देना चाहिए। सभी को परमानेंट कर सरकारी कर्मी का दर्जा देना होगा, वरना हम तो परमानेंट करेंगे ही। उन्होंने आगे कहा कि सभी संविदा कर्मी को भाजपा की सरकार बनते ही परमानेंट कर दिया जाएगा और सभी को सरकारी कर्मी घोषित किया जाएगा। महागठबंधन संविदा कर्मियों का शोषण कर रही है, लेकिन भाजपा सभी के साथ न्याय करेगी। तो यह जो बयान है नेता प्रतिपक्ष और भाजपा के वरिष्ठ नेता विजय कुमार सिन्हा के द्वारा संविदा कर्मियों के पक्ष में नीतीश कुमार के से सवाल करते हुए किया गया है, जिसमें जो है कि सवाल दागते हुए उन्होंने पूछा है कि क्या संविदा कर्मियों का शोषण करके पीएम बनेंगे नीतीश कुमार। उन्होंने यह भी कहा है कि देश में यदि संविदा कर्मियों को सबसे अधिक किसी ने ठगा है तो वह माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी हैं, जिन्होंने संविदा कर्मियों को लेकर तरह तरह के जो है कि कमेटियों का निर्माण कराया, समय समय पर बयान जारी किए, वक्तव्य खुले मंच से दिया, चौधरी कमेटी की अनुशंसाओं का जो है कि लॉलीपॉप दिखाया, लेकिन संविदा कर्मियों को जो है कि कुछ नहीं दिया। तो यह सारे सवाल जो है कि विजय कुमार सिन्हा के द्वारा बिहार सरकार के माननीय नेता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से पूछा गया है। तो दोस्तों, आज की जो महत्वपूर्ण अपडेट थी वह हमने आपको बताने का काम किया। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।